नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अधिकारियों से वार्ता के बाद कुर्मी समाज ने वापस लिया आंदोलन। कुर्मी जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग को लेकर कुर्मी संगठनों के रेल ट्रैक पर प्रदर्शन करने से बुधवार को जगह जगह ट्रेनें प्रभावित रही। प्रदर्शन के कारण बिहार, बंगाल, Jharkhand और उड़ीसा आने जाने वाली ट्रेनों के साथ ही मुंबई और दिल्ली रूट की भी कई ट्रेनें प्रभावित हुई है। बता दें, Jharkhand में प्रशासनिक अधिकारियों से वार्ता के बाद कुर्मी समाज ने अपना आंदोलन वापस ले लिया है। आंदोलन को देखते हुए स्टेशनों पर बड़ी संख्या में सुरक्षा बल के जवानों की तैनाती की गई थी। Ranchi से धनबाद जाने वाली रूट पर गोमो, मोरी और निमडीह में बड़ी संख्या में जुटे प्रदर्शनकारी घेरा तोड़कर पटरियों पर पहुंच गए। पश्चिमी सिंहभूम के निमडीह में जबरन स्टेशन घुसने का प्रयास कर रहे प्रदर्शनकारियों को खदेड़ने के लिए सुरक्षा बल ने लाठीचार्ज भी किया है। बता दें, जवाब में आंदोलनकारियों ने भी पथराव किया। इस घटना में एक एएसआई और पांच आंदोलनकारी घायल हुए हैं। उड़ीसा के मयूरभंज तथा भंजूपुर में भी कुर्मी समाज के लोगों ने बागरी पोसी मयूरभंज व शालीमार पुरी एक्सप्रेस को रोक दिया था। हमारी गौ माता हमारा दायित्व योजना की शुरुआत करेगी राज्य सरकार। Jharkhand की गौशालाओं को आत्मनिर्भर बनाने एवं गोवंशीय पशुओं की रक्षा के उद्देश्य से गौ सेवा आयोग ने एक बृहद योजना तैयार की है, जिसकी शुरुआत आने वाले दिनों में मुख्यमंत्री के हाथों होगी। इसके तहत गौ सेवा से अधिक से अधिक लोगों को जोड़ने की व्यापक कोशिश होगी। लोगों से तीन माह, छः माह अथवा एक वर्ष के लिए गोवंशीय पशु को गोद लेने का आग्रह किया जाएगा। योजना का नाम हमारी गौ माता हमारा दायित्व रखा गया है। इस संदर्भ में बुधवार को गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष राजीव रंजन प्रसाद ने जानकारियों की साझा की है। इस योजना के माध्यम से सीधे सीधे आम जनमानस को जोड़ने का लक्ष्य है। इस मद में किए गए दान सीधे सीधे गौशाला के खाते में जमा किए जाएंगे। राज्य स्तरीय कार्यक्रम के रूप में शीघ्र ही इस योजना का शुभारंभ होगा। बता दें, पंद्रह वर्षों के बाद गौ सेवा आयोग की बैठक के बाद प्रेस को संबोधित करते हुए आयोग के अध्यक्ष राजीव रंजन प्रसाद ने कहा है कि राज्य में गौ रक्षा के नाम पर अराजकता फैलाने की इजाज़त किसी को नहीं दी जाएगी। 2008 के बाद अब जाकर आयोग को पूर्णकालिक अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष मिले हैं। इंडिया नेताओं से बात करने दिल्ली पहुंचे Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार की रात नई दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं। उनका वहां विपक्षी गठबंधन इंडिया के नेताओं से मुलाकात करने का कार्यक्रम है। वे राज्य की राजनीतिक परिस्थितियों के साथ साथ ईडी के समन को लेकर भी नेताओं संग विमर्श करेंगे। उल्लेखनीय है कि हेमंत सोरेन को ईडी ने 23 सितंबर को पूछताछ के लिए समन भेजा है। जमीन संबंधी मामले में पूछताछ के लिए उन्हें ईडी की तरफ से भेजा गया यह चौथा समन है।
संकल्प यात्रा में बाबूलाल का हेमंत सोरेन पर वार। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने भ्रष्टाचार पर राज्य सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए कहा है कि जब राज्य के मुखिया पर ही आरोप लग रहे हैं तो किससे न्याय की उम्मीद करें। उन्होंने कहा है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अगर बेदाग हैं तो उन्हें ईडी के सवालों का सामना करना चाहिए। बाबूलाल मरांडी कोलेबिरा में बुधवार को आयोजित संकल्प यात्रा कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर निशाना साधते हुए कहा है कि वर्तमान सरकार से विकास की उम्मीद करना बेमानी है। आदिवासियों की जमीन की लूट मची है, परंतु इस पर लगाम नहीं लग रहा। भाजपा बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में भाजपा नीत एनडीए सरकार की देन है Jharkhand. यहाँ आदिवासी मूलवासियों के विकास के लिए अलग राज्य बनाया गया था, लेकिन आज सत्ता में बैठे लोग खुद की तिजोरी भरने में लगे हुए हैं। कुर्मी आंदोलनकारियों ने पुलिस पर किया पथराव, लाठीचार्ज। चक्रधरपुर रेल मंडल के अंतर्गत आने वाले घाघरा स्टेशन पर रेल चक्का जाम के दौरान कुर्मी आंदोलनकारियों ने जिला प्रशासन पर पत्थरबाजी शुरू की है, जिससे कई आरपीएफ और जिला पुलिस के जवान घायल हो गए। जवाब में पुलिस ने भी लाठीचार्ज किया है। हमले में डीएसपी, बीडीओ सहित जिला पुलिस के दो जवान घायल हुए हैं। कुर्मी जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने को लेकर आंदोलनरत कुर्मी समाज के लोगों द्वारा घाघरा हॉल्ट पर 12 घंटे रेल चक्का जाम के बाद रात्रि लगभग नौ बजकर पच्चीस मिनट पर सुरक्षा बल द्वारा आंदोलनकारियों को रेल ट्रैक से हटाने के लिए लाठीचार्ज किया गया, जिसके जवाबी कार्रवाई में आंदोलनकारियों द्वारा पत्थरबाजी की गई है। गोमो में बैरिकेडिंग तोड़कर ट्रैक पर उतरे आंदोलनकारी। बृहद Jharkhand आदिवासी कुर्मी मंच के द्वारा आहूत रेल टेक्का डहर छेका आंदोलन को नाकाम करने को लेकर आरपीएफ, आरपीएसएफ तथा जिला पुलिस पूरी मुस्तैदी के साथ गोमो स्टेशन पर जमे हुए हैं। मंगलवार देर रात को आंदोलनकारियों के आने की सूचना पर तोपचांची अंचल के पूरे हरिहरपुर थाना क्षेत्र में धारा 144 लगा दी गई है। वहीं रात से रेल पुलिस अलर्ट मोड पर है और गोमो स्टेशन आने वाले सभी रास्ते में बैरिकेडिंग कर पहरा लगा दिया गया है। पुलिस की सक्रियता को देखते हुए मंगलवार की रात से लेकर बुधवार की सुबह आठ बजे तक एक भी आंदोलनकारी रेल रोको गोमो स्टेशन नहीं पहुंचे। 24 सितंबर को हावड़ा पटना वंदे भारत को हरी झंडी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 24 सितंबर को वर्चुअल माध्यम से हावड़ा से दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये ट्रेनें हावड़ा पटना और हावड़ा Ranchi के बीच चलेगी। दरअसल प्रधानमंत्री 24 सितंबर को वर्चुअल माध्यम से देश के अलग अलग हिस्सों में एक साथ नौ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे।
बता दें, देश में पहली बार एक साथ नौ वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन होने जा रहा है। 24 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल रूप में इन ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। इन नौ ट्रेनों में पश्चिम बंगाल को दो ट्रेन मिली है। वहीं पहली ट्रेन हावड़ा और पटना के बीच, जबकि दूसरी हावड़ा और रांची के बीच चलेगी। यह जानकारी पूर्व रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कौशिक मित्र ने दी है। लोकसभा से महिला आरक्षण पास होने पर महिला नेताओं ने पीएम को कहा थैंक यू. तीन दशक से भी अधिक समय से लंबित महिला आरक्षण बिल संबंधी बिल लोकसभा से पास हो गया है। पीएम मोदी ने इस बिल को नारी शक्ति वंदन बिल नाम दिया है। बुधवार को लोकसभा में लंबी बहस के बाद वोटिंग हुई और बिल को दो तिहाई बहुमत से संसद से पारित कर दिया गया। इस बिल के पास होते ही Jharkhand में महिला नेताओं ने जमकर जश्न मनाया। खासकर राजधानी रांची में भारतीय जनता पार्टी की महिला नेताओं ने एक दूसरे को गुलाल लगाकर बधाई दी। कुर्मी आंदोलन खत्म, 25 को रांची में होगी वार्ता। कुर्मी समाज को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने की मांग पर Jharkhand और उड़ीसा में छह जगहों पर चल रहा रेल टेक्का यानी रेल रोको आंदोलन पर बुधवार की शाम को बड़ी खबर आई है। दो जगह आंदोलन खत्म हो गया है, दो जगह जारी है। इस आंदोलन की वजह से काफ़ी संख्या में ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है। कई ट्रेनों को डाइवर्ट किया गया और कुछ ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट करना पड़ा है। इस दौरान रेल यात्रियों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बता दें, आंदोलन को खत्म करने के लिए आंदोलनकारियों के साथ एडीएम लॉ एंड ऑर्डर ने दो घंटे तक वार्ता की। वार्ता खत्म होने के बाद अजीत महतो ने रेल ट्रैक पर बैठे अपने समर्थकों और मीडिया कर्मियों को संबोधित किया। इसमें उन्होंने कहा है कि दो घंटे की वार्ता हुई है। इसमें तय हुआ है कि Jharkhand के मुख्य सचिव और टीआरआई के निदेशक के साथ 25 सितंबर को रांची में वार्ता होगी। इस बैठक में अगर उनकी मांगों पर सकारात्मक फैसला नहीं हुआ तो वे एक बार फिर इससे भी बड़ा आंदोलन करेंगे। Jharkhand के उनतीस हज़ार छः सौ चार जलसहिया को मिलेगा स्मार्टफोन। Jharkhand में जल जीवन मिशन व स्वच्छ भारत मिशन की विभिन्न योजनाओं व कार्यक्रमों के क्रियान्वयन का काम देखने वाली उनतीस हज़ार छः सौ चार जलसहिया अब स्मार्टफोन के साथ स्काई ब्लू साड़ी में नजर आएंगी। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से जल जीवन मिशन व स्वच्छ भारत मिशन के तहत निर्धारित मासिक कार्यों को झार जल मोबाइल ऐप के माध्यम से एंट्री व अपडेट करने के लिए प्रत्येक जल सहिया को एक स्मार्टफोन व वर्ष में दो साड़ियाँ उपलब्ध कराई जाएगी। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से एक हज़ार का मानदेय पाने वाली जल सहिया को बारह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन दिए जाने का प्रावधान किया गया है।
लोहरदगा में बोले लोबिन हेम्ब्रम, बिहारियों से घिरे हैं Cm Hemant. Jharkhand Mukti Morcha के विधायक लोबिन हेम्ब्रम एक बार फिर अपनी ही सरकार पर बरसे हैं। उन्होंने कहा है कि जनता से जिस वादे और संकल्प के साथ हेमंत सोरेन सत्ता में आए थे, आज उन वादों और संकल्प को भूल गए हैं। अगर यहाँ के आदिवासी और मूलवासी के पास जमीन ही नहीं बचेगी तो ये कहाँ जाएंगे। 2019 में चुनाव प्रचार हो रहा था, उस समय हेमंत सोरेन ने कहा था कि हमारी सरकार बनेगी तो सीएनटी और एसपीटी एक्ट और पेशा एक्ट को लागू करेंगे, लेकिन सत्ता में आने के बाद हेमंत सोरेन उस वादों को भूल गए हैं। Hemant बिहारियों से घिरे हैं, आदिवासियों का भला कहाँ से करेंगे। श्री हेम्ब्रम बुधवार को लोहरदगा में Jharkhand आंदोलनकारी महासभा द्वारा आयोजित एक दिवसीय धरना में बोल रहे थे। Jharkhand कुपोषण मुक्त राज्यों में होगा शामिल। Jharkhand को देश के कुपोषण मुक्त अव्वल राज्यों की श्रेणी में शामिल किया जाएगा। इसके लिए पोषण माह का आयोजन किया गया है। इसके तहत लाभार्थियों को पोषाहार उपलब्ध कराया जा रहा है। यह जानकारी समाज कल्याण निदेशक शशि प्रकाश झा ने दी है। प्रोजेक्ट भवन में बुधवार को पत्रकारों से बातचीत के दौरान निदेशक ने कहा है कि 1 से 30 सितंबर तक पोषण माह का आयोजन पूरे प्रदेश में प्रखंड स्तर तक किया जा रहा है। इस साल की थीम सुपोषित Jharkhand, साक्षर Jharkhand और सशक्त Jharkhand है। भगवान बिरसा मुंडा के गांव से इस मिशन की शुरुआत की गई है। उन्होंने बताया है कि पोषण दर सुधारने के लिए टेक होम राशन में उचित पोषण सुनिश्चित किया गया है। हर माह अड़तीस हजार चार सौ बत्तीस आंगनवाड़ी केंद्रों से चौंतीस लाख से अधिक लाभार्थियों को टीएचआर की सेवा दी जा रही है। गंगा में प्रदूषण पर एनजीटी ने Jharkhand के चार जिला अधिकारियों से मांगी रिपोर्ट। राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने Jharkhand के चार जिला अधिकारियों को गंगा में प्रदूषण के मुद्दे पर आठ सप्ताह में रिपोर्ट सौंपने का निर्देश दिया है। इन जिलों से गंगा और उनकी सहायक नदियां गुजरती है। अधिकरण नदी में प्रदूषण की रोकथाम से संबंधित मामले पर सुनवाई कर रहा था। एनजीटी ने बिहार के अड़तीस जिलों के डीएम से भी रिपोर्ट मांगी है। एनजीटी के अध्यक्ष न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव ने कहा है कि अधिकरण के 28 अगस्त के आदेश में रेखांकित किया गया था कि गंगा में प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण से संबंधित मुद्दे प्रत्येक राज्य, शहर और जिले में उठाया जाए। पीठ में न्यायिक सदस्य न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल और विशेषज्ञ सदस्य ए संथेली वेल भी शामिल थे। पंचायत स्वयंसेवक संघ का नंग धड़ंग प्रदर्शन स्थगित। पंचायत स्वयं संघ ने मंत्री आलमगीर आलम के आवास के सामने नंग धड़ंग प्रदर्शन आंदोलन को स्थगित कर दिया है। उनका धरना जारी है। अपनी मांगों को लेकर वे डटे हुए हैं। बता दें, सेवा अस्थायीकरण सहित पांच सूत्री मांगों के समर्थन में आंदोलन कर रहे पंचायत स्वयंसेवक ने ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के आवास पर नंग धड़ंग प्रदर्शन आंदोलन को स्थगित कर दिया है।
संघ के अध्यक्ष चंद्रदीप कुमार ने जानकारी देते हुए कहा है कि अपरिहार्य कारणों से आज के आंदोलन को स्थगित किया गया। संघ ने 4 अक्टूबर को Jharkhand मंत्रालय का घेराव करने का निर्णय लिया है, जिसमें राज्य भर के पंचायत स्वयंसेवक भाग लेंगे। संघ के अध्यक्ष ने कहा है कि राजभवन के समक्ष चल रहा अनिश्चितकालीन धरना मांगे माने जाने तक जारी रहेगा। Hemant सरकार ने चार लाख अड़सठ हजार किसानों के माफ किए पचास हजार तक के लोन। Hemant सोरेन सरकार ने अपनी चुनावी घोषणा को साकार करते हुए राज्य में अब तक चार लाख अड़सठ हजार किसानों का पचास हजार रुपये तक का ऋण माफ कर दिया है। हालांकि अभी करीब चालीस हजार किसानों के ऋण माफी में तकनीकी दिक्कत आ रही है। सरकार ने कहा है कि बैंक ऐसे लाभुक किसानों का सत्यापन कर उनकी जानकारी साझा करे तो सरकार उनका भी पचास हजार रुपये तक का ऋण माफी के लिए बैंक को राशि देगी। Hemant सोरेन सरकार ने चुनावी घोषणा पत्र में किसानों को इसका लाभ देने का वादा किया था। चुनावी घोषणा पत्र में महागठबंधन ने कहा था कि राज्य के सभी किसानों को पचास हजार रुपये तक का ऋण एक मुश्त माफ कर दिया जाएगा। Cm Hemant ने सहायक अभियंता के खिलाफ अभियोजन स्वीकृति दी। Cm Hemant सोरेन ने भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करते हुए सहायक अभियंता के खिलाफ अभियोजन की स्वीकृति दे दी है। मामला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान बरही के भवन निर्माण कार्य से जुड़ा हुआ है। भ्रष्टाचार के खिलाफ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन बुधवार को एक्शन में दिखे। उन्होंने भवन निर्माण की राशि गबन करने वाले सहायक अभियंता के खिलाफ अभियोजन स्वीकृति देकर इसकी जांच शुरू करने का आदेश दिए हैं। इस आदेश के बाद हजारीबाग के बरही औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान भवन निर्माण कार्य में गबन करने के आरोप में फंसे तत्कालीन सहायक अभियंता सुनील कुमार की मुश्किलें बढ़ गई है। कुर्मी आंदोलन पर आमने सामने बीजेपी कांग्रेस। कुर्मी को एसटी का दर्जा दिए जाने की मांग को लेकर चल रहे आंदोलन पर Jharkhand के राजनीतिक दलों ने मिली जुली प्रतिक्रिया व्यक्त की है। कांग्रेस इसी बहाने बीजेपी पर निशाना साधते हुए दिख रही है। वहीं बीजेपी ने पलटवार करते हुए कांग्रेस को सभी समस्याओं की जड़ बताया है। कांग्रेस प्रवक्ता तौसीफ ने कुर्मी आंदोलनकारियों की मांग को सही बताते हुए कहा है कि केंद्र की बीजेपी सरकार को इसकी मांग पर विचार करनी चाहिए। उन्होंने आंदोलनकारियों से Jharkhand के बीजेपी सांसद और विधायक आवास का घेराव करने का आह्वान करते हुए कहा है कि संवैधानिक रूप से अपनी मांगों को मनवाने का काम करें। Jharkhand के डीजीपी ने जारी की मीडिया गाइडलाइन। Jharkhand पुलिस अब आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद आरोपियों की तस्वीर या वीडियो मीडिया से साझा नहीं करेगी। प्रेस वार्ता कर सिर्फ मीडिया को जानकारी दी जाएगी। आरोपियों को मीडिया के सामने पेश नहीं किया जाएगा। इस संबंध में Jharkhand के डीजीपी ने मीडिया के लिए एडवाइजरी जारी कर पुलिस विभाग के अधिकारियों को पालन करने का निर्देश दिया है। बता दें, Jharkhand पुलिस मुख्यालय के द्वारा मीडिया के लिए एडवाइजरी जारी की गई है। एडवाइजरी में कई ऐसे तथ्य शामिल किए गए हैं जिनका प्रैक्टिकल में अनुपालन करना बेहद कठिन है। हालांकि इस संबंध में Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है।
Jharkhand मौसम विभाग ने बारिश अलर्ट जारी किया। Jharkhand में दक्षिणी पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा तथा सरायकेला खरसावां, मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ में वर्षा हो सकती है। 21 सितंबर को पश्चिमी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार तथा लोहरदगा, मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी तथा रामगढ़ में वर्षा की संभावना जताई गई, जबकि 22 सितंबर को उत्तर पश्चिमी एवं उत्तर पूर्वी भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा हो सकती है। मानसून अब अंतिम चरण में है, ऐसे में लगातार वर्षा देखने को मिलेगी। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जमशेदपुर में अगले तीन दिन भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। डेंगू संभावित मरीजों का पता के लिए धनबाद में घर घर सर्वे। धनबाद जिले में लोगों के घर घर जाकर डेंगू से संभावित मरीजों की पहचान की जाएगी। उपायुक्त वरुण रंजन के निर्देश पर बुधवार से जिले में विशेष अभियान शुरू होगा। इसमें स्वास्थ्य विभाग के अधीन कार्यरत सहिया लोगों के घर घर जाकर डेंगू के संभावित मरीजों की पहचान करेंगी और लोगों को डेंगू से बचाव से संबंधित हैंडबिल दिया जाएगा। घर व आसपास जमा पानी की जांच कर पता लगाया जाएगा कि इसमें डेंगू का लार्वा है या नहीं। धन्यवाद।